नारायण नारायण दोस्तों, जय बिंदायक जी महाराज की। दोस्तों, आप सबने कल यानी कि नाइनटीन्थ सितंबर को गणेश जी की स्थापना कर ली होगी अपने घर में। कुछ करते हैं, कुछ नहीं करते हैं, कुछ लाकर स्थापना करके विसर्जित कर देते हैं और कुछ अपने ही घर में रखी हुई गणेश जी की मूर्ति को नहला धुलाकर पूरा उनको फिर से स्नान करा के और रख लेते हैं। मैं तो दोस्तों, जो हमारे घर में मूर्ति है, मैं उन्हीं गणेश गणपति बप्पा को स्नान करा के और फिर से रख लेती हूँ वहीं पर। मेरा मानना है गणेश जी का विसर्जन हम क्यों करें? गणेश जी तो हमारे घर के रिद्धि सिद्धि के दाता हैं। ये मैं सोचती हूँ, ये मेरा मानना है, मैं किसी पर थोप नहीं रही हूँ, but this is what I think कि हमें उनकी मूर्ति का भी विसर्जन नहीं करना चाहिए। मैं नहीं करती हूँ। तो जो गणेश गणपति बप्पा हैं, ये रिद्धि सिद्धि के दाता हैं, मनोकामना पूर्ति करते हैं। आइए इसी से रिलेटेड मैं आपको एक छोटी सी घटना सुना रही हूँ, छोटी सी कहानी सुना रही हूँ, क्योंकि पुराने ज़माने की है इसलिए हम कहानी भी कह सकते हैं उसको। एक बार एक लड़की, उसका एक भाई था और वो दोनों भाई बहन थे। बहन की शादी हो गई। अब बहन की शादी हो गई तो वो दूसरे गांव नेचुरली ससुराल में जाकर रहने लगी। उसके भाई का गांव और उसका ससुराल बहुत दूर नहीं थे, पास-पास ही थे, मतलब पैदल आ जा सकते थे। और पुराने ज़माने में तो लोग वैसे भी पैदल बहुत चला करते थे, तो पैदल वो लोग एक दूसरे के घर पर आ जा सकते थे। तो वो लड़की रोज़ सुबह अपने घर का सारा कार्य निपटा कर अपने पति को, उसके पति बिजनेस करते थे तो उनको बिजनेस पर भेजकर, और उसकी सासू माँ मंदिर जाती थी, उन सबको भेजकर वो रोज़ सुबह सुबह अपने भाई से मिलने जाती थी, क्योंकि उसको शुरू से आदत थी, जब तक वो भाई का मुख नहीं देख लेती थी कुछ खाती नहीं थी। तो एक बार की बात है, जब वो जा रही थी तो उसको कुछ दूर झाड़ियों में गणेश जी की एक मूर्ति रखी हुई मिली। उसने उस मूर्ति को उठाया और वहीं झाड़ियों में थोड़ा सा स्थान बना लिया और उनकी मूर्ति रखी और कहा, हे गणपति बप्पा, तुम्हारी जय हो, मेरे जैसा अमर सुहाग और मेरे जैसा अमर पीहर सबको देना। उसने गणेश जी से प्रार्थना करी और चली गई। अब ये उसका नियम बन गया। चूंकि वो मूर्ति झाड़ियों में रखी हुई थी और वो झाड़ियों में से खड़ी होकर गणेश जी को हाथ जोड़ती थी, तो उसके पैर में कभी कहीं कांटा चुभ जाता था, कभी कहीं कांटा चुभ जाता था। एक बार जब वो अपने पीहर पहुंची तो उसकी भाभी ने देख लिया। भाभी ने कहा कि ये क्या हो गया दीदी आपको? तो उन्होंने कहा कुछ नहीं, वो रास्ते में झाड़ियाँ पड़ी हुई थी तो मेरे पैर में चुभ गई।
वो आई, उन्होंने अपने भाई का मुख देखा, भाई के साथ बैठकर खाना वाना खाई और फिर वो अपने गाँव चली गई। इधर भाभियों ने भाइयों से कहा कि देखो जी, बहन जी के पैर में कांटे चुभ जाते हैं, रास्ते में झाड़ियाँ पड़ी हैं, आप साफ कराओ। तो वो भाई अपने साथ एक दो मजदूरों को लेकर गया, उसने वो झाड़ियाँ साफ करा दी। अब देखिए विधि का विधान, जब वो झाड़ियाँ साफ कराई, उनको गणेश जी की मूर्ति मिली, उन्होंने वो मूर्ति को उठाकर एक तरफ रख दिया। अब गणेश जी की मूर्ति को उठाकर उन्होंने एक तरफ रखा, इससे गणेश जी नाराज हो गए और गणेश जी ने उसके भाई के प्राण हर लिए। जब वो भाई घर पहुँचा तो वहाँ जाकर उसकी मृत्यु हो गई। अब घर में तो कोहराम मच गया। इकलौता बेटा, और इकलौता ना हो छह बेटे हों तो भी यदि किसी के बेटे को उसकी आँखों के सामने ही ऐसा कुछ हो जाए तो कोहराम तो मचेगा। उधर पत्नी रोने लगी, उधर माँ रोने लगी, उसके पिता रोने लगे, सब परेशान। ऐसे करते करते अगले दिन सुबह का टाइम आ गया। सब लोगों ने उनकी अर्थी को उठाया और लेकर जाने लगे। तो भाभी ने रोक दिया, बोले नंद बाईसा आने वाली हैं और वो भाई को देखे बिना तो खाती नहीं है, तो रोक दीजिए। अब नंद बाईसा को पता ही नहीं था कि ऐसा हो चुका है। वो तो अपने गाँव में अपने घर का सारा काम निपटा कर चली आई तो उन्होंने देखा, अरे गणपति बप्पा की मूर्ति कहाँ गई? तो वो ढूँढने लगी और मिल गई उनको। उन्होंने मूर्ति को जगह स्वच्छ करके पुनः स्थापित कर दिया और फिर उन्होंने गणेश जी से प्रार्थना करी, जय गणपति बप्पा, मेरे जैसा अमर सुहाग और मेरे जैसा अमर पीहर सबको देना। बिंदायक जी ने कहा, ये तो गड़बड़ हो गई, ये तो रोज मुझसे आशीर्वाद मांगती है और मैं देता भी हूँ उसको आशीर्वाद, और वहाँ इसका भाई वो तो अंतिम, मतलब वो तो मर चुका है, अब कैसे होगा? तो जैसे ही वो बहन एक कदम आगे बढ़ाया, पीछे से आवाज आई, बोले ये शमी का वृक्ष है यहाँ पर, इसके सात पत्ते तोड़ लो, इन पत्तों को पीस कर उसका जो रस निकलता है उस उस दूध में, कच्चे दूध में डालकर अपने भाई को छींटे दे देना, वो उठ के खड़ा हो जाएगा। अब नंद बाईसा सोचने लगी, उन्होंने पलट के देखा तो कोई दिखाई नहीं दिया। अब नंद बाईसा सोचने लगी, इन्होंने गणपति बप्पा ही है यहाँ पर, उन्होंने मुझसे कहा है तो ऐसा क्यों कहा, क्या मेरे भाई की जान खतरे में है?
वो गाँव पहुँची और वो गाँव में तो कोहराम मचा हुआ, सब रोज आ रहे रोज आ रहे तो उन्होंने किसी से कुछ नहीं कहा। उनके घर में शमी का वृक्ष था, गई, शमी के वृक्ष के साथ पत्ते तोड़कर लाई, उसका रस निकाला, उसमें कच्चा दूध मिलाकर अपने भाई को छींटे दिए जाकर। जैसे ही छींटे दिए, भाई उठकर खड़ा हो गया। उसने कहा, अरे, मैं तो बहुत सोया। तो बहन ने कहा, हे भाई, जैसे तू सोया वैसे कोई भी ना सोए। और गणेश जी के आशीर्वाद से वो बहन अपने भाई, अपनी भाभी, अपने माता पिता अपने ससुराल में बहुत सुखी और संपन्न रही। मैं बिंदायक जी से प्रार्थना करती हूँ कि हम सबको भी ऐसा ही आशीर्वाद दें, हमारे सबके भी घर में कभी किसी भी प्रकार की कोई भी कमी ना आए। बोलो बिंदायकजी महाराज की जय।